Hello everyone, welcome back to Illume Science. आगे बढ़ते हैं क्लास नंबर दो सौ चौरासी और आज हम लोग ह्यूमन स्केलेटन स्टार्ट करेंगे चैप्टर। ठीक है, ह्यूमन स्केलेटन चैप्टर में हम लोग सबसे पहले डिस्कस करेंगे about the introduction. See, we all know कि अपने ह्यूमन बींग्स में टोटल दो सौ छह बोन्स होती है। इस वीडियो में मैं आपको वो सारी दो सौ छह बोन्स का पूरा यहाँ पर आपको अकाउंट बताऊंगा कि दो सौ छह बोन्स कौन कौन सी है और कहाँ कहाँ पर प्रेजेंट होती है और उनके क्या क्या नाम है। तो वो सब कुछ हम यहाँ पर स्टडी करेंगे और इस वीडियो के बाद मैं जो वीडियोस रिलीज करूंगा उसमें हम लोग हर एक पर्टिकुलर सेक्शन में जो ह्यूमन स्केलेटन है उसको हम लोग और डिटेल में स्टडी करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। हम लोग ह्यूमन स्केलेटन को दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। The first part is called as axial skeleton and the second part is called as appendicular skeleton. देखो यहाँ पर जैसा नाम बता रहा है मुझे एक्सियल, एक्सियल का मतलब ये हो गया कि जो आपकी बॉडी की जो सेंट्रल एक्सिस है, यानी ये वाली एक्सिस, इस सेंट्रल एक्सिस पे जो बोन्स हैं वो सारी बोन्स हमारे axial skeleton का पार्ट है। और इसके अलावा जो लिम्ब बोन्स बच गई, जो हमारे बेसिकली हाथ, पांव और गर्डल्स वाली बोन है, ये सारी आती है appendicular skeleton की कैटेगरी में, जैसा आपको यहाँ पिक्चर्स में दिख रहा होगा। यहाँ पे मतलब ये आपके हैंड की बोन्स, लेग की बोन्स, ये आपके दोनों गर्डल्स, pelvic girdle और ये pectoral girdle, इनकी बोन्स मिलकर बनती है appendicular skeleton. और जो सेंट्रल एक्सिस पे बॉडी की जो बोन्स प्रेजेंट है वो सब मिलकर बनाती है axial skeleton. इन दो सौ छह बोन्स में से टोटल अस्सी बोन्स axial skeleton में प्रेजेंट होगी और रेस्ट एक सौ छब्बीस बोन्स appendicular skeleton में प्रेजेंट होती है। अब axial skeleton को हम लोग अगर फर्दर डिवाइड करें तो axial skeleton में सबसे पहला जो पार्ट आएगा that is skull, यानी हमारा जो स्कल वाला पार्ट है इसकी बात कर रहे हैं हम लोग। इस पूरे रीजन में ये पूरा स्कल है, इस पूरे स्कल के अंदर टोटल उनतीस बोन्स प्रेजेंट है। स्कल के बाद में हम लोग पढ़ेंगे स्टर्नम या चेस्ट बोन। ये वाली जो बोन है हमारे, this bone, this is the sternum bone, ये एक होती है। तो स्कल में उनतीस बोन्स है, स्टर्नम या चेस्ट बोन एक है। उसके अलावा टोटल प्रेजेंट होगी चौबीस नंबर ऑफ ribs. तो ये जो स्टर्नम के पास में आपको ये जितनी भी बोन्स दिख रही है, all these bones are ribs. में और अच्छे आपको पिक्चर्स यहाँ पे और क्लियर दिखाऊंगा थोड़े टाइम में, इन सबको हम लोग डिटेल में स्टडी करेंगे। और सबसे लास्ट में axial skeleton जो है vertebral column, जो ट्वेंटी सिक्स बोन्स, अगर इस पिक्चर में देखें तो आपको जो पीछे की तरफ पूरा vertebral column दिख रहा है that is the vertebrae, ये सारी सारी आपकी vertebrae है। मैं और पिक्चर्स लूंगा थोड़ी देर में। इसमें है ट्वेंटी सिक्स बोन्स। तो अगर axial skeleton के अस्सी बोन्स का अगर हम अकाउंट देखें तो स्कल में उनतीस, स्टर्नम एक खुद एक सिंगल बोन है, चौबीस ribs और छब्बीस vertebrae इन vertebral column, ये सब मिलके बनता है axial skeleton.
Appendicular skeleton में सबसे पहले तो आएंगे गर्डल्स और फिर आएंगे आपके लिम्ब बोन्स। देखो गर्डल्स बेसिकली क्या है कि आपके एक्सियल, जैसे अब ये हाथ है यहाँ पर, इस हैंड को axial skeleton से कनेक्ट करने का काम कौन कर रहा है, ये गर्डल्स। तो गर्डल्स बेसिकली axial skeleton को लिम्स से अटैच करवाते हैं। तो टोटल गर्डल्स में छह बोन्स प्रेजेंट होती है और लिम्स में हमारे एक सौ बीस बोन्स होती है। अब लिम्स कितने अपने पास में, टोटल चार लिम्स हैं, दो हाथ और दो पैर। तो टोटल आपको हर एक लिम्ब के अंदर थर्टी बोन्स मिलेगी और टोटल चार लिम्स हैं तो that makes it one twenty, और बाकी की छह बोन्स जो है वो गर्डल्स में प्रेजेंट है। तो अब हम लोग एक्सियल और अपेंडिकुलर इसको और ज्यादा थोड़ा सा डिटेल में लेके देखते हैं कि उस axial skeleton में जो अस्सी बोन्स हैं उन सब के नाम क्या क्या है। सबसे पहले axial skeleton का पार्ट बना था स्कल, और हमने देखा कि स्कल में टोटल उनतीस बोन्स प्रेजेंट है। स्कल में हम लोग सबसे पहले बात करेंगे क्रेनियम की। क्रेनियम मतलब बेसिकली आपका ब्रेन बॉक्स, ये जो आपका पोर्शन है हेड का जिसके अंदर आपका ब्रेन सिचुएटेड है उसको हम कहते हैं क्रेनियम। तो क्रेनियम में टोटल एट बोन्स प्रेजेंट होती है। क्रेनियम में टोटल एट बोन्स प्रेजेंट होती है। स्कल को ही हम लोग फर्दर डिवाइड कर रहे हैं। सबसे पहला पार्ट है क्रेनियम, जिसमें हम लोग एट बोन्स की बात करेंगे। यहाँ पे देखो सबसे पहला जो आपको ये बोन दिख रहा है ग्रीन कलर का, this is called as the frontal bone, because ये सामने प्रेजेंट है इसलिए ये इसका नाम रखा है हमने फ्रंटल बोन, जो फ्रंट में प्रेजेंट होती है स्कल के। ठीक है, अब ये यहां से लेकर यहां तक ये एक सिंगल फ्रंटल बोन है पूरी, ये जो एंटायर आपको बोन दिख रही है ये सिंगल बोन है। फ्रंटल बोन के बाद में नेक्स्ट आती है पराइटल बोन। इस पराइटल बोन को आप देखो, यहाँ पे बीच में आपको एक सूचर दिख रहा होगा, इसको सूचर कहते हैं, बेसिकली एक तरह का जॉइंट होता है। तो ये सूचर टोटल दो पराइटल बोन्स, ये हो गई आपकी लेफ्ट पराइटल बोन और ये हो गई राइट पराइटल बोन, यहाँ पर सिचुएटेड रहती है। नेक्स्ट है ऑक्सीपिटल बोन, जो हमारे क्रेनियम का पीछे वाला भाग में प्रेजेंट होती है, यानी स्कल का पीछे वाला portion, this is the occipital bone, और ये भी टोटल एक होती है। ठीक है, पेड़ नहीं होती। ये कौन सी बोन हो गई, ये हो गई पराइटल बोन, आपको दिख रही होगी। ये आप इसको कह सकते हो राइट पराइटल और ये हो गई लेफ्ट पराइटल, और पीछे की तरफ हो गई ऑक्सीपिटल बोन। नेक्स्ट बात करते हैं हम टेम्पोरल बोन, जो हमारे टेम्पल एरिया में प्रेजेंट रहती है। ठीक है, ये देखो यहाँ पर ईयर के आसपास वाला एरिया जो रहता है, ईयर के पीछे वाला एरिया बेसिकली टेम्पल कहलाता है, और ये पूरी एक बोन है जिसको हम कहते हैं टेम्पोरल बोन। अब यहाँ पर ये लेफ्ट साइड है, ये लेफ्ट टेम्पोरल बोन है। सेम इस तरह की एक टेम्पोरल बोन राइट साइड में भी प्रेजेंट होगी, यानी टेम्पोरल बोन भी कितनी होती है, दो। तो एक फ्रंटल बोन, एक ऑक्सीपिटल बोन और पेयर में प्रेजेंट होती है पराइटल और टेम्पोरल बोन। अब आपको स्कल में बाहर से बेसिकली ये चार बोन्स क्लियरली दिखाई देती है। नेक्स्ट, स्कल के अंदर यानी जो क्रेनियम का जो अंदर वाला पोर्शन है उसमें अगर हम बात करें तो ये मैंने क्रेनियम को ऊपर से कट करके दिखाया आपको, तो आपको अंदर की तरफ एक बटरफ्लाई शेप्ड बोन दिख रही है, ये जो ग्रीन कलर में शो कर रखा है, इसको कहते हैं स्फेनॉइड बोन। ये भी एक ही होती है केवल। और सबसे लास्ट में आती है एथमॉइड बोन।
ये भी एक होती है। यानी आप ये याद रखना है आपको कि फ्रंटल, ऑक्सीपिटल, स्फिनॉइड और एथमॉइड ये सब एक एक ही होती है, और पराइटल और टेम्पोरल दो दो बोन्स होती है। तो इन सबको अगर आप जोड़ोगे तो ये बन जाएगा टोटल एट बोन्स। यहाँ पर अगर मैं आपको थोड़ा सा एक चीज यहीं पे क्लियर कर देता हूँ। देखो ये आपका नेजल कैविटी है, ये आपका नोज हो गया, और ये entire cavity is called as, ये this portion is nasal cavity, ये अपना पूरा पैलेट वाला पोर्शन हो गया, this is the palate, ठीक है। अब यहाँ पर अगर आप नेजल कैविटी में देखोगे तो नेजल कैविटी में आपको यहाँ पर देखो तीन इस तरह के प्रोट्यूबरेंसेस दिख रहे होंगे, ये, ये और ये। तो ये जो ग्रीन वाले पोर्शन है this is called as ethmoid bone, और ये जो नीचे आपको अलग से दिख रही है this is a separate bone, एक इंडिपेंडेंट बोन है, बट ये क्रेनियम का पार्ट नहीं है, इसको हम लोग फेशियल बोन के अंदर स्टडी करेंगे। मैं आपको दिखाऊंगा और उस वक्त मैं आपको बताऊंगा कि इसमें और बाकी कॉन्के में डिफरेंस क्या है। मैं कॉन्के पे भी आऊंगा थोड़ी देर में। फिलहाल अपने को ध्यान रखना है कि स्कल में जो उनतीस बोन्स है उसमें से eight bones are present in the cranium, और उनके नाम है frontal, parietal, occipital, temporal, ethmoid और स्फेनॉइड बोन। अगर आपको ये याद रखना है तो आप इसको याद कर सकते हो F pot. F pot is flower pot. आपको अगर आप इसको याद रखना चाहते हो तो आप इसको फ्लावर पॉट से याद रख सकते हो। तो फ्लावर पॉट से, फ्लावर पॉट में एफ का मतलब frontal, parietal, occipital, temporal, sphenoid और एथमॉइड। ये टोटल छह अलग अलग बोन्स जो है क्रेनियम में प्रेजेंट होती है, और इनमें से दो बोन्स दो दो होती है, इसलिए total number of bones in cranium is eight. ये एक पिक्चर में मैं आपको सब कुछ वापस से शो करता हूँ। यहाँ पे देखो, ये मैं इस स्कल को पूरा रोटेट कर रहा हूँ ताकि आपको मैं आ, सारी बोन्स की ना रिलेटिव पोजीशन दिखा सकूं। देखो हम लोग शुरुआत करते हैं फ्रंट से, तो ये जो येलो कलर की बोन दिखा रखी है फ्रंट में, this is frontal bone. This blue वाला ऊपर वाला portion is the parietal bone. तो आपको अभी जो दिख रही है वो है लेफ्ट पराइटल बोन, और अब जो आपको दिखेगी वो दिखेगी राइट पराइटल बोन। येलो वाली कौन सी हो गई? Frontal bone. अब ये जो यहाँ पर ग्रीन कलर की बोन है, this is the occipital bone. देखो आप ऑक्सीपिटल बोन को अच्छे से देखो, जब ये इमेज घूमेगा पीछे की तरफ से, काफी बड़ी बोन है ये, जो जो क्रेनियम का पूरा पीछे का पोर्शन बना रही है। और पराइटल बोन के नीचे जो आपको एक ऑरेंज कलर की बोन दिख रही है, this is the temporal bone. कौन सी वाली? ये वाली बोन, टेम्पोरल बोन जो आपके ईयर के पास में प्रेजेंट है। यहाँ पे आप क्लियर देख लो, आपको दो पराइटल बोन्स दिख रही है और दो टेम्पोरल बोन्स दिख रही है, जबकि फ्रंटल और ऑक्सीपिटल दोनों एक एक ही है। नेक्स्ट स्कल में आगे बढ़ते हैं हम लोग। स्कल में सबसे पहले हमने बड़ा पढ़ा अबाउट क्रेनियम, जिसमें आठ बोन्स है। नेक्स्ट हम बात करते हैं फेस की, यानी हमारा जो टोटल फेस है, इस फेस में आपको फोर्टीन बोन्स देखने को मिलेगी। तो वो फोर्टीन बोन्स कौन कौन सी है वो हम लोग यहाँ देखते हैं। सबसे पहले आपको ये बोन का नाम पता होगा because this bone is associated with the nose, इसलिए इस बोन का नाम है नेजल बोन। और ये नेजल बोन टोटल दो होती है, दो इसलिए होती है because ये right side right nasal bone और ये लेफ्ट नेजल बोन, और इन दोनों के बीच में एक जॉइंट प्रेजेंट होता है। तो फेस में सबसे पहले तो दो नेजल बोन, उसके बाद में दो maxilla bone. Maxilla as we all know जो अपना अपर जॉ रहता है उसी को मैक्सिला कहा जाता है, और मैक्सिला भी दो होते हैं क्योंकि ये बीच में यहाँ पर आपको दिखेगा एक जॉइंट यहाँ पर, तो ये राइट मैक्सिला और ये लेफ्ट मैक्सिला, और ये जो बोन बीच में है यहाँ पर this is the nasal bone, एक राइट में और एक लेफ्ट में, तो दो हो गए मैक्सिला। उसके बाद में तीसरा बोन है पैलेटाइन बोन बोन। तो ये जो ग्रीन कलर का पोर्शन हमने यहाँ शो कर रखा है this is the palatine bone, जो तुम्हारा पैलेट का पार्ट है। नेक्स्ट पढ़ते हैं हम लोग this as you all know zygomatic bone कहते हैं इसको। ये भी टोटल दो होती है, एक राइट जाइगोमेटिक और एक लेफ्ट जाइगोमेटिक। पैलेटाइन भी दो होती है, एक राइट साइड में और एक लेफ्ट साइड में। तो this is the zygomatic bone, जो आपको यहाँ पर ये जो उभार टाइप लगता है फेस पे, ये आपकी जाइगोमेटिक बोन्स है दोनों। नेक्स्ट ये एक बोन जो आपको नोज के थोड़ा पीछे की तरफ और आई ऑर्बिट के थोड़ा अंदर की तरफ दिखेगी, वो है अपनी लेक्राइमल बोन। ये भी दो होती है, राइट लेक्राइमल और लेफ्ट लेक्राइमल बोन। फिर ये आपका लोअर जॉ जिसको हम कहते हैं मैंडिबल। मैंडिबल में जरूर आपको ध्यान रखना है कि मैंडिबल केवल एक ही होता है। यहां से लेकर यहां से लेकर यहां तक का ये जो लोअर जॉ है ये कंप्लीट एक सिंगल बोन है जिसको हमने नाम दिया है मैंडिबल। और उसके अलावा this bone called as vomer bone, जो अगेन आपके पैलेट के ऊपर की तरफ प्रेजेंट रहती है। तो एक हो गई अपने पास में वोमर बोन, और सबसे लास्ट में आएगी एक इंफीरियर नेजल कॉन्के। ये अपने हम भी जो जस्ट पीछे स्लाइड में बात की थी कि this bone, ये जो बोन थी this is the ethmoid bone, this is the ethmoid bone. ये पूरा बोन कौन सा है? एथमॉइड बोन, और एथमॉइड बोन के नीचे ये प्रेजेंट है इंफीरियर नेजल कॉन्के। अब आपको एक चीज ध्यान रखनी है कि inferior nasal conchae is an independent bone. देखो एक्चुअल में बेसिकली हमारे नेजल कैविटी में, ये नेजल कैविटी है, इस नेजल कैविटी में तीन कॉन्के है, superior nasal conchae, middle nasal conchae और इंफीरियर नेजल कॉन्के। अब इंफीरियर नेजल कॉन्के एक सेपरेट बोन है, जबकि सुपीरियर और मिडल नेजल कॉन्के अपने एथमॉइड का ही पार्ट रहता है। तो ये टोटल फोर्टीन बोन्स है जो हमारे स्कल फेस के अंदर प्रेजेंट होती है। इसमें आपको ध्यान रखना है कि केवल मैंडिबल और वोमर ये दोनों ही बोन्स केवल एक एक सिंगल होती है, बाकी सारी बोन्स कितनी है? डबल, यानी टोटल दो दो बोन्स प्रेजेंट रहती है। तो आप अगर गिने तो एक दो तीन चार पाँच छः, तो six into two twelve bones तो ये हो गई, ये थर्टींथ बोन वोमर और फोर्टींथ बोन मैंडिबल, तो टोटल फोर्टीन बोन्स प्रेजेंट होती है हमारी फेस में।
चलो फिर स्कल का पहला पार्ट क्रेनियम जिसमें आठ बोन्स थी, फिर फेस जिसमें फोर्टीन बोन्स थी। नेक्स्ट और बढ़ते हैं, स्कल में क्या प्रेजेंट होता है, तो स्कल में टंग के नीचे की तरफ एक बोन प्रेजेंट होती है जिसको कहा जाता है hyoid बोन। जो टंग का सबसे डोर्सल, जो सबसे पीछे वाला एरिया है, उस पीछे वाले एरिया के नीचे की तरफ बोन प्रेजेंट होती है। This is the hyoid bone. Exact location इसका यहाँ पर है अंदर की तरफ। This is called as hyoid bone. ये भी एक ही होती है नंबर में। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम लोग हमारे मिडल ईयर में चलते हैं। हमारे मिडल ईयर में भी तीन बोन्स प्रेजेंट होती है। अब because दो ईयर प्रेजेंट है इसलिए थ्री इंटू टू टोटल कितनी हो गई, स्कल में सिक्स बोन्स हो गई ईयर के अंदर, तीन राइट ईयर में और तीन लेफ्ट ईयर में। और ईयर में भी कहाँ पर, मिडल ईयर में। देखो ये जो एरिया है, this area is the middle ear. इस मिडल ईयर के अंदर आपको तीन ear ossicles दिखेगी। बाहर से जब हम अंदर की तरफ जाएंगे यानी एक्सटर्नल टू इंटरनल की तरफ, तो सबसे पहली बोन आएगी मेलियस, मेलियस के बाद में आएगी इंकस और इंकस के बाद में आएगी स्टेपिस। तो टोटल तीन बोन्स, अब इनको याद रखते हैं एम I S के नाम से। M I S, M I S मतलब M for malleus, I for incus और एस फॉर स्टेपिस। इसको मिस इसलिए याद रखते हैं हम ताकि हम इसका सीक्वेंस याद कर सके बाहर से अंदर की तरफ, यानी हमारे इनर ईयर के पास कौन सी होगी स्टेपिस और एक्सटर्नल ईयर के पास में एम I S, और ये तीनों एक एक ही बोन रहती है। तो टोटल एक ईयर में तीन बोन्स और दो ईयर में हो गई टोटल सिक्स बोन्स। यहाँ पे मैं आपको एक एक फैक्ट याद करवा देता हूँ यहीं पे कि जो स्टेपिस बोन है जो हमारे मिडल ईयर के अंदर प्रेजेंट है, this is the smallest bone in our body. अपनी बॉडी की सबसे छोटी बोन स्टेपिस बोन रहती है। तो ये था टोटल स्कल के अंदर जो उनतीस बोन्स होती है उसका अकाउंट की कौन कौन सी बोन्स होती है और उनके नाम क्या है। एक बार वापस मैं शॉर्ट में सब कुछ बता देता हूँ। स्कल की जो उनतीस बोन्स है उसमें से क्रेनियम में आठ बोन्स प्रेजेंट है, बाद में फेस के अंदर चौदह बोन्स प्रेजेंट है जिनको आप facial bones कहते हो। ईयर के अंदर जो बोन्स है उनको ear ossicles कहा जाता है, तो वो होती है छह, और एक होती है hyoid बोन। तो जब आप इन सबको सम अप करोगे तो ये होता है उनतीस। तो axial skeleton का सबसे पहला पार्ट स्कल जिसमें उनतीस बोन्स हमने स्टडी की। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम लोग स्टर्नम, चेस्ट बोन बोलो या ब्रेस्ट बोन बोलो, ये केवल एक ही होती है। और इसी स्टर्नम से अगर आप देखोगे तो इस स्टर्नम से आकर जुड़ता है एक तो सबसे ऊपर ये अपनी क्लेविकल, देखो this is the clavicle bone जिसको आप कॉलर बोन बोलते हो, ये ये कॉलर बोन, ये कॉलर बोन भी स्टर्नम से आकर जुड़ती है। और उसके अलावा ये अपनी जितनी भी ribs हैं इन सब ribs का अटैचमेंट भी स्टर्नम पे होता है। तो sternum is very important for attachment of multiple bones. तो स्टर्नम होता है केवल एक। नेक्स्ट हम बात करते हैं ribs की। तो टोटल चौबीस ribs प्रेजेंट होती है बॉडी में, चौबीस ribs, बारह राइट साइड में और बारह लेफ्ट साइड में। देखो मैं यहाँ पे ribs का भी क्लासिफिकेशन करूंगा, true ribs, false ribs और floating ribs. तो वो क्लासिफिकेशन किस बेस पे है वो हम समझते हैं। देखो ribs के इस पूरे रिब केज को अगर मैं साइड से देखूं तो देखो यहां पर ये स्टर्नम है, this is the sternum bone, this is the sternum bone. और ये जो है हमारा पीछे की तरफ प्रेजेंट, ये है vertebrae. और vertebrae में भी बात करूं तो ये आपकी टोटल थोरेस सारी थोरेसिक vertebrae है, ये सारी थोरेसिक vertebrae है। अब आप गौर से देखो, ये जितनी भी ribs हैं, ribs हमारे डोर्सल साइड में यानी पीछे की तरफ ये ribs अटैच होती है vertebrae से, यानी थोरेसिक vertebrae से। अच्छे से देखो, ये थोरेसिक vertebrae और ribs का पीछे का अटैचमेंट vertebrae पे होता है और आगे आकर ये ribs अटैच होती है स्टर्नम पे, ठीक है। इसमें देख लो आप क्लियर, ये रिब का ये वाला पोर्शन देखता हूं मैं, डोर्सल साइड पे कहाँ अटैच्ड है ये ये अटैच्ड है vertebrae पे और ये फिर आगे आकर अटैच हो गई स्टर्नम पे। तो वो ribs जो डोर्सल साइड में vertebrae से अटैच्ड हो और वेंट्रल साइड में स्टर्नम से अटैच्ड हो, उसको आप कहते हो true ribs, उनको कहा जाता है true ribs. और जो हमारी ऊपर की सात पेयर ऑफ ribs हैं वो सारी true ribs हैं, क्योंकि वो पीछे अटैच्ड है vertebrae से और आगे अटैच्ड है स्टर्नम में। इनमें जो डिफरेंस आएगा वो उनके वेंट्रल अटैचमेंट यानी जो आगे का अटैचमेंट है उसमें डिफरेंस है, क्योंकि ये सारी की सारी बोन्स ribs, चाहे किसी भी ribs की आप बात कर लो, उन सबका अटैचमेंट डोर्सल साइड में vertebrae से ही होगा। All ribs on the dorsal side are attached to vertebrae without any exception. अब यहां पर इनका वेंट्रल अटैचमेंट यानी सामने की तरफ अटैचमेंट किस पे है उसके बेस पर जो है इनका क्लासिफिकेशन होता है, जिसमें सबसे पहले ये true ribs, true ribs जो है वेंट्रली अटैच होती है डायरेक्ट स्टर्नम से with the help of obviously a cartilage. Next अगर हम लोग ये जो ऊपर रेड कलर की ribs शो कर रखी है सारी true ribs है। फिर देखो कुछ ग्रीन कलर की ribs हमने शो कर रखी है यहाँ पे। अब देखो डोर्सली तो वो हमेशा vertebrae से ही अटैच रहेगी। वेंट्रल साइड में अगर हम देखें तो एट्थ रिब को आप देखो, एट्थ रिब सेवंथ रिब के कार्टिलेज से अटैच्ड है। यहाँ देखो आप, ये जो है ना, ये देखो यहाँ पे रिब की बोन खत्म हो गई यहाँ पर, और इसके आगे ही कार्टिलेज है सारा। हर रिब स्टर्नम से अटैचमेंट शो करती है with the help of a cartilage. तो जो अपनी एट्थ रिब का कार्टिलेज है वो सीधा सेवंथ रिब के कार्टिलेज से जुड़ा हुआ है, और नाइन्थ वाला अपने एट्थ वाले से और टेंथ वाला अपने नाइन्थ वाले से। इनको कहते हैं false ribs. तो false ribs वो ribs हैं जो false ribs वो ribs हैं जो अपने वेंट्रल साइड में स्टर्नम से डायरेक्ट अटैचमेंट शो नहीं करती, ये अटैच होती है अपने ऊपर वाली रिब के कार्टिलेज के साथ में, यानी जो सेवंथ रिब है उसके कार्टिलेज के साथ में। यहाँ पर मैं आपको एक, एक चीज बता दूं कि यहाँ पर ये जो है ये मिसप्रिंट हो गया, ये false ribs जो है ना एट टू ट्वेल्व नहीं है, ये है एट टू टेन, यानी एट्थ रिब, नाइन्थ रिब और टेंथ रिब, ये सारी false ribs हैं। और सबसे एंड में बचती है जिनको हम कहते हैं floating ribs. अगर floating ribs को अगर आप गौर से देखोगे तो floating ribs जो है केवल पीछे से vertebral column से ही अटैच्ड है, इनका वेंट्रल साइड में कहीं कोई अटैचमेंट नहीं होता। क्लियर देखो आप, ये जो ब्लू वाली ribs दिख रही है आपको यहाँ पे, ये ब्लू वाली ribs आगे किसी से अटैच्ड नहीं है, तो ऐसा लग रहा है जैसे ये हवा में फ्लोट कर रही हो, इसलिए इनको कहा जाता है floating ribs.
तो सबसे पहले हम बात किया हमने यहाँ पर देखो इस पिक्चर में ये जो रेड कलर का हमने शो कर रखा है, these are floating ribs, क्योंकि ये आगे किसी से अटैचमेंट शो नहीं करती। वापस बता रहा हूँ, सबसे पहले आती है true ribs, यानी जो अपर सेवन पेयर्स हैं वो सारी true ribs हैं, यानी कि टोटल फोर्टीन बोन्स। इनका डोर्सल अटैचमेंट होता है vertebrae से और वेंट्रल अटैचमेंट होता है स्टर्नम से। फिर बात करते हैं false ribs की, तो false ribs जो है नेक्स्ट तीन जो ribs हैं वो हैं आपकी false ribs, यानी एट्थ रिब, नाइन्थ रिब और टेंथ रिब, ये जाकर अपने ऊपर वाले रिब के कार्टिलेज से अटैच होती है। तो ये हो गई सिक्स बोन्स। फिर आती है floating ribs जो कि डोर्सल साइड में अटैच्ड है किसके साथ में, vertebral column के साथ में, और वेंट्रल साइड में इनका कोई अटैचमेंट नहीं रहता, ये फ्लोट करती रहती है, इसलिए इनको floating ribs कहा जाता है। और ये होती है टोटल फोर, यानी आप इसको याद कर सकते हो ऐसे कि seven pairs are true, three pairs are false and two pairs are floating ribs. तो ये टोटल हो गया ट्वेल्व पेयर्स या फिर ट्वेंटी फोर बोन्स। तो axial skeleton में हमने सबसे पहले बात की स्कल की, फिर हमने बात की अबाउट स्टर्नम, ये यहाँ पर आपको स्टर्नम दिख रहा होगा। Then हमने बात की अबाउट ribs, और अब हम एट the end बात करेंगे vertebral column, जिसमें टोटल छब्बीस vertebrae प्रेजेंट होती है। ये पिक्चर है आपका vertebral column, जिसको आप लोग इन शॉर्ट बैकबोन जिसे हम कहते हैं ना, अपनी रीढ़ की हड्डी, उसी रीढ़ की हड्डी को हड्डी को vertebral column कहा जाता है। और ये vertebral column मैंने आपको यहाँ पे क्लियर अलग अलग कलर्स में शो कर रखी है। जो सबसे ऊपर की सात vertebrae है, इन vertebrae को कहा जाता है सर्वाइकल vertebrae. ये हमारे नेक एरिया में प्रेजेंट होती है। तो नेक एरिया के बाद में अपना बॉडी का कौन सा रीजन आता है, थोरेसिक रीजन आता है। तो ये जो next twelve pairs of vertebrae है, इन पेयर्स नहीं, sorry I am sorry not pairs, ये जो नेक्स्ट ट्वेल्व vertebrae है इनको आप कहते हो थोरेसिक vertebrae, because ये बॉडी के थोरेक्स में प्रेजेंट होती है। उसके बाद में पांच लंबार vertebrae प्रेजेंट होती है, जो आपको यहाँ पे येलो कलर में हमने शो कर रखी है। तो these are lumbar vertebrae जो टोटल पांच होती है। उसके बाद में आपको एक सिंगल ग्रीन कलर की vertebrae दिख रही होगी, this is the sacrum vertebrae. ये टोटल एक ही vertebrae होती है। और सबसे एंड में आती है कॉकिक्स या फिर टेल बोन जिसे हम कहते हैं, ये भी एक सिंगल vertebrae या फिर एक सिंगल बोन है। ये जो पिंक कलर में शो कर रखी है, this is the coccyx और the tail bone. Clear? अभी आपको हो सकता है कुछ कंफ्यूजन रहता हो क्योंकि कुछ बुक्स में ऐसा लिखा है कि सैक्रम vertebrae में पांच बोन्स होती है, ठीक, ऐसा नहीं है। देखो सैक्रम vertebrae एक्चुअल में अलग अलग बोन्स से ना फ्यूज होके बनता है। तो जब सारी बोन्स फ्यूज हो जाएगी ना, तो फ्यूजन के बाद में sacrum vertebrae is considered as a single bone. तो टोटल छब्बीस vertebrae ही vertebral column में रहेगी।
Getting my point? तो ये टोटल जो पांच अलग अलग तरह की vertebrae जो है अपने बॉडी में प्रेजेंट होती है, सर्वाइकल, थोरेसिक, लंबार, सैक्रम और कॉकिक्स। यहाँ पर आप एक चीज नोट करना, ये जो सैक्रम वाला vertebrae है, इस सैक्रम वाले vertebrae से आपका pectoral girdle यानी जो हिप बोन है वो आकर अटैचमेंट शो करती है। तो ये होगी टोटल छब्बीस बोन्स। तो यहाँ पर axial skeleton का हिसाब पूरा हुआ। एक बार शॉर्ट में मैं आपको कंप्लीट axial skeleton की अस्सी बोन्स के नाम एक सिंगल स्लाइड में बता देता हूँ। axial skeleton में सबसे पहले हमने बात की स्कल की, जिसमें उनतीस बोन्स प्रेजेंट है, उसमें से क्रेनियम में आठ, फेस में चौदह, ear ossicles में छह और एक सिंगल hyoid बोन। उसके बाद में एक सिंगल स्टर्नम प्रेजेंट होता है जिससे ribs और क्लेविकल अटैच्ड होती है। Then आता है ribs, चौबीस ribs प्रेजेंट होती है, जिसमें से पहली सात पेयर्स true ribs, फिर तीन पेयर्स false ribs और लास्ट के दो पेयर floating ribs होती है। और सबसे एंड में हम लोग बात करते हैं vertebrae, जो टोटल होंगे छब्बीस, जिसमें से सर्वाइकल, थोरेसिक, लंबार, सैक्रम और कॉकिक्स। तो ये पूरा आपका एक अकाउंट है कि axial skeleton में अस्सी बोन्स कौन कौन सी प्रेजेंट होती है। तो आगे बढ़ते हैं, हम लोग यहाँ पे देखते हैं appendicular skeleton की बात करते हैं। वो axial skeleton की अस्सी बोन्स हमने स्टडी कर ली। appendicular skeleton में हम लोग सबसे पहले बात करेंगे गर्डल्स की, उन कंपोनेंट्स की जो axial skeleton को लिम्स के साथ में अटैच करते हैं। टोटल आपकी बॉडी में दो तरह के गर्डल्स प्रेजेंट होते हैं, pectoral girdle और pelvic girdle. तो pectoral girdle की मैं बात करता हूं सबसे पहले। पेक्टोरल एक वर्ड होता है जो चेस्ट को रिप्रेजेंट करता है। तो pectoral girdle कहाँ प्रेजेंट है? हमारे चेस्ट के अंदर। तो अगर आप अपनी बॉडी में स्पेशली डोर्सल साइड में यहाँ पर टच करोगे तो आपको एक बोन फील होगी, वो बोन ये है, this bone. ये जो एक आपको ट्रायंगुलर बोन शो कर रखी है हमने यहाँ पर, this bone is called as scapula. यहाँ देखो आप, ये एक पूरी ट्रायंगुलर बोन जिसका नाम है स्कैपुला, ये कुछ ऐसी रहती है, ये बॉडी के डोर्सल साइड में प्रेजेंट होती है। तो pectoral girdle में सबसे पहले तो हम बात करेंगे स्कैपुला की, और उस स्कैपुला के ऊपर एक बोन अटैच्ड होती है, this is called as the clavicle bone, जिसको हमने अभी थोड़ी देर पहले स्टडी किया था। ये आपकी क्लेविकल बोन, जिसे आप कॉलर बोन भी कहते हो। अब आप इस कॉलर बोन का या क्लेविकल बोन को अगर आप देखोगे तो इसके अटैचमेंट देखना, क्लेविकल बोन बाहर की तरफ तो अटैच होती है डायरेक्ट स्कैपुला से, तो ये जो स्कैपुला है इस स्कैपुला से अटैचमेंट शो किया है क्लेविकल ने, और क्लेविकल स्कैपुला में जहां पर अटैच होती है उस प्रोसेस को कहा जाता है एक्रोमियन प्रोसेस। मैं ये सब चीजें आपको और डिटेल में स्टडी करवाऊंगा जब हम लोग स्कैपुला को डिटेल में स्टडी करेंगे। फिलहाल आप ध्यान रखो कि क्लेविकल स्कैपुला पे जहां पर अटैच होता है स्कैपुला के उस प्रोसेस को कहा जाता है एक्रोमियन प्रोसेस, और क्लेविकल अंदर की तरफ अटैच्ड होती है हमारे स्टर्नम के साथ में। ये यहाँ पर स्टर्नम आ गया, ये आपको क्लियर दिख रहा होगा, ये स्टर्नम, ये आपकी फर्स्ट रिब और ये फिर सेकंड रिब, और यहाँ पर है ये क्लेविकल या कॉलर बोन। तो राइट साइड के pectoral girdle में एक क्लेविकल एक स्कैपुला और लेफ्ट साइड के pectoral girdle में एक क्लेविकल एक स्कैपुला, यानी टोटल फोर बोन्स प्रेजेंट होती है दो pectoral girdle के अंदर।
नेक्स्ट बात करते हैं pelvic girdle, जो अपना हिप एरिया वाला जो पोर्शन है ये pelvic girdle कहलाता है, और इसमें दो बोन्स प्रेजेंट होती है जिनको आप innominate bone, हिप बोन या फिर कॉक्सल बोन भी कह सकते हो। सब एक ही नाम है, कॉक्सल बोन बोलो, हिप बोन बोलो या innominate bone बोलो, और ये होती है टोटल दो। देखो यहाँ पर ये जो हमने शो कर रखा है ये क्या है, ये है सैक्रम जो आपके vertebral column का पार्ट है, और ये है कॉकिक्स, this blue वाला बोन is coccyx और ये वाला सैक्रम। हमने अभी थोड़ी देर पहले भी स्टडी किया था कि जो हिप बोन होता है वो सैक्रम से अटैच्ड है, यानी अगर हम लोग बॉडी के डोर्सल साइड की बात करें तो जो हिप बोन है वो सैक्रम से अटैच्ड है, और वेंट्रल सरफेस यानी आगे की तरफ बात करें तो innominate bone या जो हिप बोन है ये आपस में अटैच्ड होती है with the help of a cartilage. यहाँ पर एक कार्टिलेज प्रेजेंट होता है जो वेंट्रल साइड में इन दोनों बोन्स को अटैच करता है। This is a type of fibrous cartilage and this is called as pubic symphysis. वापस बता रहा हूं, on the dorsal side two innominate bones are attached to the sacrum and on the ventral side it is attached to each other via a, a cartilage called as pubic symphysis. तो ये होती है innominate bone. मैं और ज्यादा डिटेल में innominate bone के बारे में बात करूंगा जब हम लोग innominate bone की स्टडी करेंगे। नेक्स्ट हम बात करते हैं फोर लिम्स की। गर्डल्स में हमने छह बोन्स स्टडी कर ली। अब हम लोग देखेंगे कि टोटल चार लिम्स होते हैं और उनमें होती है एक सौ बीस बोन्स, यानी एक सौ बीस डिवाइडेड बाय चार, तो हर लिम्ब में आपको तीस बोन्स जो है हम स्टडी करेंगे। सबसे पहले हम फोर लिम्ब की बात करते हैं। फोर लिम्ब यानी हमारे हाथ। हाथों की अगर हम बात करें तो हाथों में यहाँ पर देखो ये स्कैपुला हो गया, ठीक है, और स्कैपुला से अटैच्ड यानी अपने हाथ का सबसे ऊपर वाला bone, this is called as humerus, this is the humerus bone, जहां पर बाइसेप्स और ट्राइसेप्स जिनसे अटैच्ड होते हैं, ये अपनी ह्यूमरस बोन होगी, ये वाली जो शोल्डर से अपने हाथ को अटैच करके रखती है, this is the humerus bone. Then humerus bone नीचे आकर यहाँ पर एल्बो जॉइंट बनाती है, और इस एल्बो जॉइंट में फिर दो और बोन्स होती है जिसका नाम है रेडियस और अल्ना, यानी ये रेडियस, अल्ना और ह्यूमरस, ये तीनों मिलकर एल्बो जॉइंट का फॉर्मेशन करती है। तो ये मेन तीन बोन्स है जो हमारे हाथ के ऊपर वाले पोर्शन में प्रेजेंट है। अब यहाँ पर देखो कि जो रेडियस रहता है वो किस तरफ रहता है। जैसे अगर मैंने हाथ ऐसा रखा हुआ है, ठीक है, तो अपना रेडियस किस तरफ रहेगा। आपको हमेशा ध्यान रखना है कि जिस तरफ हमारा थंब होगा, जिस तरफ अपना थंब होगा उस थंब की तरफ रेडियस बोन होगी। यानी अगर हाथ ऐसा रखा हुआ है तो रेडियस इस तरफ है, this is the radius bone, और हाथ ऐसे रखा हुआ है तो this is the radius bone. तो this is radius, this is ulna, और ऊपर की तरफ प्रेजेंट हो गई ह्यूमरस। तो एक ह्यूमरस, एक रेडियस, एक अल्ना, एक हाथ में बात करें हम। और फिर अल्ना के बाद में जो अपना रिस्ट वाला एरिया है, ये एरिया, ह्यूमरस, रेडियस, अल्ना, फिर आ गया अपना रिस्ट वाला पोर्शन। तो जब आप रिस्ट वाले पोर्शन को स्टडी करोगे यानी यहाँ पर, तो इस रिस्ट वाले पोर्शन में टोटल आपको आठ अलग अलग बोन्स देखने को मिलेगी जिनको कहा जाता है carpals. These eight carpals form your wrist. उसके बाद में आता है अपना पाम वाला एरिया, ये रिस्ट हो गई जहाँ पे आठ carpals है, ये पाम वाला एरिया, इस पाम वाले एरिया में आपको टोटल पांच बोन्स और देखने को मिलेगी, यानी जितनी आपके पास में डिजिट्स हैं, अपने पास में चार पांच डिजिट्स है टोटल, चार उंगलियां और एक थंब। तो इन पांच डिजिट्स को रिस्ट से जोड़ने का जो काम करती है वो काम होती है इन पाम बोन्स से, जिनको हम कहते हैं मेटा carpals. तो टोटल पांच मेटा carpals प्रेजेंट होती है। और सबसे एंड में आती है फेलेंजेस, जिनको आप कहते हो डिजिट बोन्स, यानी हर एक उंगली के अंदर हमारे जो बोन्स होती है उनको फेलेंजेस या डिजिट बोन्स कहा जाता है। तो ये यहाँ से लेकर यहाँ तक ये एक सिंगल फिंगर है अपनी, एक फिंगर में total one two three तीन बोन्स प्रेजेंट है। थंब जो है, थंब में केवल दो ही बोन प्रेजेंट होती है। तो टोटल हर एक फिंगर में तीन बोन, तो तीन फेलेंजेस यानी थ्री इंटू फोर कितनी हो गया ट्वेल्व, और थंब में दो और यानी फोर्टीन, यानी फेलेंजेस कितनी हो गई total fourteen phalanges are present. Getting my point? इस तरह से सेम फेलेंजेस हमारे हाइंड लिम्ब में भी प्रेजेंट होती है और वहां पे भी फोर्टीन जो है फेलेंजेस ही होती है, वहां पे बस थोड़ा सा बाकी बोन्स का नाम चेंज हो जाता है। तो अगर हाइंड लिम्स की बात करें, एक बार इसका अकाउंट देख लेते हैं हम लोग। ह्यूमरस, रेडियस, ये अल्ना, ये हो गई तीन, तीन प्लस आठ हो गई ग्यारह, ग्यारह और पांच सोलह, सोलह और फोर्टीन हो गई टोटल थर्टी बोन्स एक हाथ में, यानी दोनों हाथ में मिलाकर हो गई सिक्सटी बोन्स। नेक्स्ट बात करते हैं हाइंड लिम्स की। तो हाइंड लिम्स, अब जैसा फोर लिम्ब अटैच्ड है स्केपुला के साथ में यानी pectoral girdle के साथ में, वैसे ही हाइंड लिम्ब अटैच होता है pelvic girdle की innominate bone के साथ में। तो जो आपका थाई वाला पोर्शन जो बनाता है वो that is formed by bone called as femur, ठीक है। फीमर के बाद में आता है नी वाला एरिया, घुटने वाला एरिया, और उस नी वाले एरिया में आपको एक छोटी सी बोन दिखाई देती है that is called as patella. तो अगेन ये एक बोन है, छोटा सा बोन है जो नी में प्रेजेंट होता है। अगर हम लोग हमारे फोर लिम्ब की बात करें तो एल्बो के अंदर कोई छोटी सी बोन प्रेजेंट नहीं थी, ठीक है, लेकिन नी के अंदर एक छोटा बोन प्रेजेंट होता है जिसको कहते हैं patella. And patella is a very good example of a sesamoid bone. अब सेसामॉइड बोन क्या होता है उसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो बना रखा है, वो आप वहां पे स्टडी कर सकते हो। ये neet का काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सेसामॉइड बोन की, सेसामॉइड बोन क्या होता है। तो नी एरिया में एक सिंगल बोन पटेला और नी के नीचे दो बोन्स होती है, टीबिया और फिबुला। यानी ये जो दो बोन्स हैं, इन बोन्स में से एक बोन तो काफी अच्छे साइज की है that is tibia, और एक एक थिन सी बोन प्रेजेंट रहती है जिसको हम कहते हैं fibula. Remember this thing, this is this is a fact that आपका जो नी जॉइंट होता है ना, उस नी जॉइंट में फिबुला नहीं होता। फिबुला ऊपर की तरफ केवल टीबिया से अटैच्ड है, नी जॉइंट नहीं बनाता। जबकि आपके एल्बो जॉइंट में देखना, एल्बो जॉइंट में, ये मैं यहाँ पीछे लेता हूँ वापस एक बार, देखो इस एल्बो जॉइंट में अगर मैं आपको दिखाऊं तो एल्बो जॉइंट बनता है इस बोन ह्यूमरस, रेडियस और अल्ना, इन तीन बोन से मिलता है, मिलके बनता है एल्बो जॉइंट। जबकि जो नी जॉइंट है उस नी जॉइंट के अंदर फिबुला रोल प्ले नहीं करती, यानी फीमर और टीबिया ये दोनों, और नी के अंदर एक छोटी सी बोन और प्रेजेंट होती है जिसको हमने नाम दिया था पटेला। ये फीमर, पटेला और टीबिया मिलकर जो है नी जॉइंट का फॉर्मेशन करते हैं। फिबुला का नी जॉइंट में कोई रोल नहीं होता। तो शुरुआत करते हैं, मतलब वापस बताता हूँ, एक फीमर, दूसरा पटेला, तीसरा टीबिया और चौथा फिबुला, ये चार बोन्स हमने अब तक स्टडी कर ली यहाँ पर। फिर हम लोग बात करते हैं, ये फिबुला एट नहीं होगा, सॉरी, ये फिबुला एक ही होता है केवल। फिर हम बात करते हैं हमारे अगर एंकल रीजन की बात करते हैं, जैसे हमारे रिस्ट के अंदर की बोन्स को कहा था हमने carpals, यहाँ पर जो एंकल एरिया है उस एंकल एरिया की बोन्स को हम कहते हैं tarsals. तो ये अपना टीबिया और ये फिबुला। उसके बाद में आ गया अपना एंकल रीजन। इस एंकल रीजन में आपको ये जो अलग अलग बोन्स दिखाई दे रही है, these are tarsal bones. फिर अगेन डिजिट्स कितनी है, फाइव डिजिट्स नीचे भी प्रेजेंट है, तो यहाँ पर हो गई पांच मेटा tarsals, तो सात हो गई tarsals, पांच हो जाएगी मेटा tarsals, और फिर आएगी अगेन फेलेंजिस जो कि अगेन फोर्टीन होती है। फोर लिम्ब में भी फोर्टीन फेलेंजिस, हाइंड लिम्ब में भी फोर्टीन फेलेंजिस। फोर लिम्ब में पांच मेटाकार्पल्स, यहाँ पर पांच मेटाटार्सल्स। डिफरेंस carpals और मेटाकार्पल्स है। carpals कितने होते हैं, एट carpals होते हैं, जबकि tarsals होते हैं सेवन। और वहां पर एल्बो जॉइंट में कोई इंडिपेंडेंट बोन अलग से नहीं होती, यहाँ पर नी के अंदर एक अलग से बोन प्रेजेंट होती है जिसका नाम है पटेला। तो ये हो गई एक लेग में थर्टी बोन्स, तो दो लेग में सिक्सटी बोन्स। तो ये टोटल अपना हो गया हिसाब कि appendicular skeleton में फोर लिम्स में सिक्सटी बोन्स है, humerus, radius, ulna, carpals, metacarpals और फेलेंजिस। हाइंड लिम्ब में भी सिक्सटी बोन्स प्रेजेंट है टोटल, दो हाइंड लिम्स का मिलाकर femur, patella, tibia, fibula, tarsals, metatarsals और फेलेंजिस। फिर बच गए गर्डल्स, जिसमें से pectoral girdle में दो क्लेविकल, दो स्कैपुला, और बचता है innominate bone, दो innominate bone मिलकर बनाती है pelvic girdle. तो ये टोटल एक सौ छब्बीस बोन्स का अकाउंट है। नाउ मैं अब एक सिंगल स्लाइड में सारी दो सौ छह बोन्स कौन कौन सी है वो मैं आपको एक साथ यहाँ पर वापस इन शॉर्ट रिवाइज करवा देता हूँ। देखो ह्यूमन स्केलेटन को दो पार्ट में डिवाइड किया था, axial skeleton और appendicular skeleton. Axial skeleton में अस्सी, अपेंडिकुलर में एक सौ छब्बीस बोन्स। एक्सियल में सबसे पहले आता है स्कल, फिर स्टर्नम, स्टर्नम के बाद में ribs और फिर vertebral column. स्कल में सबसे पहले आता है क्रेनियम, क्रेनियम में आठ बोन्स प्रेजेंट होती है, फिर फेस, फेस में फोर्टीन बोन्स प्रेजेंट है, छह ear ossicles और एक hyoid बोन। क्रेनियम की आठ बोन्स में frontal, parietal, temporal, occipital, sphenoid और एथमॉइड, यानी हमने इनको याद किया था किससे, फ्लावर पॉट से, एफ पॉट से, इसलिए ये इसका निमोनिक आप इसको ऐसे याद कर सकते हो। फेस की फोर्टीन बोन्स में दो मैक्सिला, दो जाइगोमेटिक, दो नेजल, दो लैक्राइमल, दो पैलेटाइन, दो इंफीरियर नेजल कॉन्के, एक मैंडिबल और एक वोमर। आपको ध्यान रखना है कि ओनली मैंडिबल और वोमर ही एक एक होती है, बाकी सारी बोन्स दो दो है।
फिर छह ear ossicles, हर एक ईयर में तीन, मिस, मेलियस, इंकस और स्टेपिस, फिर एक hyoid बोन। ये सब मिलकर हो गई स्कल के अंदर ट्वेंटी नाइन bones. Ribs की बात करें तो true ribs, false ribs और floating ribs. पहली सेवन पेयर्स true ribs, फिर तीन पेयर्स फॉल्स और फिर लास्ट की दो पेयर्स floating ribs. सबसे एंड में vertebral column छब्बीस bones है, सर्वाइकल सात, बारह थोरेसिक, पांच लंबार, एक सैक्रल और एक कॉकिक्स। तो ये हो गया axial skeleton. Appendicular skeleton में छह गर्डल्स में और एक सौ बीस लिम्ब बोन्स। गर्डल्स में चार प्रेजेंट है pectoral girdle में और दो है pelvic girdle में। pectoral girdle में स्कैपुला और क्लेविकल और pelvic girdle में innominate bones. लिम्ब bones में सोलह hind and सोलह fore limb, fore limb में humerus, radius, ulna, carpals, metacarpals और फैलेंजेस। हैंड लिम्स में femur, patella, tibia, fibula, tarsals, metatarsals and phalanges. कैसे करना है देखो, फैलेंजेस का नंबर सेम है, सेम है, मेटाटार्सल्स का नंबर सेम है, फर्क कहाँ पे है? carpals और मेटाकार्पल्स में बस, क्योंकि यहाँ पर एक एक्स्ट्रा बोन पटेला में है, इसलिए हम लोग इसको ऐसे याद कर सकते हैं। So that's it, thanks a lot for watching us. I hope you like the video और आपको ये कंसेप्ट बहुत अच्छे से समझ में आया है। नेक्स्ट वीडियो में मैं जो है आपको लेकर चलूंगा इसी इन सभी स्केलेटन के जो अलग अलग कंपोनेंट्स हैं उनको हम लोग डिटेल में स्टडी करेंगे। Thanks a lot for watching us, stay connected with us.